हिमाचल परदेश राजी बिदुद परिशिद पैंशनर कल्यान संग ने सोलल में राजी स्तरिय अधिवेशन का आयोजिन किया इस आयोजिन में पीदान सवा अधिक्ष डक्टर राजी बिंदल बतौर मुख्यातिती शामिल हुए इस आयोजिन में बिदान सवा अधिक्ष डक्टर राजी बिंदल बतौर मुख्यातिती शिर्कत हुए दीप रजिलत कर कारिक्रम का रजी विंदल ने बिद्वत शुभरम किया वही संग के पदाधिकारियों ने बिजली बोर्ड में लगातार करमचारें की होती कम संख्या को लेकर चिंता जाहर की और कहा की अगर बोर्ड की कारेपनाली को सुधारना है तो उसमें नई भर्तियां होनी चाहिए इसके लाब अभी संग की कई मांगों से बिधान सवा ध्यक्ष को अगबक्त कराया गया इस मौके पर बिधान सवा ध्यक्षन हिमाचर परदेश राज्या बिदुत परश्यत पैंशन कलियान संग की मांगों को ध्यान से सुना और संग के पताधिकारीं को कहा कि बेवल की मांगों और सुझाबां को सीम तक पुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे ताकि संग की मांगें पूरी हो सकें प्रदेश तरिय संभेलन में आजाने का मुझे मौका मिला चंबा से लेकर के किननौर तक और सिर्मार से लेकर के कुलू मनाली तक के सेवा निवरित अधिकारी करमचारी जो हिमाचल पुर्देश बिजली बोर्ड से सेवा निवरित हुए हैं ये सब लोग सोलन पदारे और एक स्वर में सभी ने ये कहा कि कुछ ऐसी बाते हैं जो शायद बहुत कम धन के वेसे या बिना धन के वेसे समस्याओं का समाधान हो सकता है उन विश्यों को लेकर के बोर्ड के साथ और माननी मुठ्यमंत्री जी के साथ विश्य रखा जाना चा चाहिए और हमने यह शोर किया है कि हम इनके विश्य को लेकर माननी मुठ्यमंत्री जी से और बोर्ड के अधिकारियों के साथ इनकी बैठक कराएंगे जो सबसे अच्छी बात और आज यहां रखी गई कि जो बोर्ड के सेवा निवेत अधिकारी हैं उनका यह कहना है कि बो यह ना होने के कारण विबिन परकार के कारेयों में खानिया आती हैं इस विचार को भी और सरकार तक बखू भी पहुचाया जाएगा आज जो उत्साहा जो उमंग इन सब लोगों में देखने को मिली वो ऐसा प्रतीत नहीं होता कि सेवा निवरित लोग हैं यह भारी मात्र में जन सेवा भी कर रहे हैं तो यह थास दिन पर कारे करम कल फिर हाजर होंगे नहीं गत्पितियों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे हैं एस टूड़े के साथ नमस्कार